जय मसीह की मसीह परिवार, वचन जीवन कार्यक्रम में आप सभी को हम स्वागत करते हैं एक बार फिर और धन्यवाद देते हैं हमारे साथ में शामिल होने के लिए। ये याद रखना कि जो कुछ आप आज के दिन में चुनते हो वो कल का परिणाम रहेगा और जो आपने कल चुना है वो आज का परिणाम आपके लिए है। तो इसीलिए जीवन में बहुत जरूरी है कि जो आप चुनते हो या जो परिणाम आप देखना चाहते हो अपने जीवन में, तो उस परिणाम के प्रति आपको चुनना पड़ेगा। क्योंकि धर्मशास्त्र कहता है कि परमेश्वर अंत से लेकर शुरुआत तक जानता है, यानी कि परमेश्वर जो अंत में चाहता है वो शुरुआत से चुनता है और वो उसका परिणाम रहता है। तो क्यों ना हम प्रार्थना कर ले और हम अपने वचन में और जो सीख है उसमें हम आगे बढ़ेंगे। स्वर्गीय पिता, हम आपको धन्यवाद देते हैं आज के इस दिन के लिए, इस समय के लिए, आपके वचन के लिए जिससे हम सीखते हैं और हम ज्ञान को बढ़ाते हैं। आपके जो ज्ञान का आत्मा जो हमें दिया है, जो हमें प्रकाशित करता है अपने जीवन में, और इसके द्वारा हम अपने जीवन को व्यतीत कर सकते हैं। यीशु के पवित्र नाम से आमेन, आमेन। तो जैसे हम कुछ हफ्ते से देख रहे हैं कि मनुष्य का जो आत्मिक मृत्यु का जो कारण है, और अगर हम देखते हैं तो जो आत्मिक मृत्यु मनुष्य के जीवन में आया उसका कारण था कि वो परमेश्वर का जो, जो आज्ञा था उसका जो पालन नहीं किया, तो उसके द्वारा से आत्मिक मृत्यु आया। या हम ये कह सकते हैं कि परमेश्वर और मनुष्य का जो रिश्ता था वो टूट गया था। लेकिन आज हम देखेंगे कि मनुष्य का जो आत्मिक मृत्यु और सभ्यता, यानी कि हम देखते हैं कि जब मनुष्य का जब आत्मिक मृत्यु हुआ, उसका जो सभ्यता था, उसका जो जीने का तरीका था, वो सब बदल गया है। और क्या होता है कि जो मनुष्य का जो, जो पूरा जो मनुष्य आदम के बाद में जितना भी मनुष्य का जन्म हुआ वो सब शैतान के बहकावे में आ गया या शैतान के चंगुल में फंस गया और शैतान की तरह जीने लगा। यानी कि जो, जो, जो करेक्टरिस्टिक्स था, जो जिस तरह से शैतान का जो झूठ था, जो पाप था, उसमें जीने लगा। तो हम लोग शुरुआत करेंगे और शुरू, शुरुआत करेंगे, हम पढ़ेंगे और देखेंगे। पहला यूहन्ना के किताब पांच और नाइनटीन में देखेंगे पादरी।
सही है पादरी, तो हम इस विषय में आगे बढ़ते हैं और जैसा वचन कहता है कि मानव जाति का इतिहास और उसका राष्ट्रीय जो दुर्घटना था वो कैसा था, वो जो वह पूरी दुनिया में दुष्ट के आलिंगन में पड़ा था।
जी हाँ।
जैसे हम जानते हैं कि जब आदम के द्वारा पाप हुआ तो सारी जो सृष्टि थी, जो सारी दुनिया थी, वो, वो एक पाप के आलिंगन, जो पाप के द्वार है, उसी पर जाकर रुकी थी। तो जैसे पव-, जैसे पवित्र शास्त्र में हम आगे पढ़ते हैं पादरी, तो लिखा है जैसे यूहन्ना की पुस्तक में कि हम जानते हैं कि हम परमेश्वर से हैं और सारा संसार उस दुष्ट के वश में पड़ा है।
जी।
तो ये सही है, प-, जैसे हमने, अ, जैसे वचन कहता है कि जब सृष्टि का रचना हुआ और परमेश्वर ने हम सबको रचा, लेकिन जब उसने हमें रचा तो हमारे पास उसी तरह का शक्ति था जैसे आदम के पास था।
जी।
और जब हम आ, फिर देखते हैं आदम के बारे में, अगर हम पीछे जैसे आ, हम कुछ सप्ते हुए कहते कि आदम के जो शक्ति था, आदम का जो कितना उसका अधिकार था सारी सृष्टि पर, आ, उस समय उसको परमेश्वर ने जो शक्ति दी थी कि वो हर एक चीज़ पर अपना अधिकार जमा सके, और जैसे वो हर एक चीज़ का नाम रखा, हर एक जानवर का।
हम्म।
तो यहाँ हम देखते हैं पादरी कि हर एक जब जानवर का नाम जब आदम ने रखा तो वो बड़े या छोटे का कोई अंतर नहीं था, सब जानवर उससे डरते थे, चाहे छोटा कीड़ा मकोड़ा हो या शेर भालू या हाथी, सब आदम जो कहता था उस पर चलते थे।
हम्म।
लेकिन जब हम देखते हैं आदम ने पाप किया, जब आदम का गिरना हुआ तो ये सब कुछ, ये सब जो था इसमें से कुछ ही नहीं बदला, हर एक चीज़ वैसा ही था, हर एक जानवर, हर एक कीड़े मकोड़े सब उसी तरह से बदला, तो सिर्फ एक ही, खुद आदम।
हम्म।
आदम जब गिरा सब चीज़ें वहीं की वहीं थी, लेकिन उसका जो शक्ति था, जो ताकत उसमें उस पर परमेश्वर ने डाला था, वो ताकत उसमें से निकल कर और वो बहुत कमज़ोर हो गया। उसके बाद वो उसके बाद परमेश्वर ने उसे उस वाटिका में से भी निकाल दिया।
निकाल दिया।
तो यहाँ हम देखते हैं पादरी की शुरुआत से जब हमने कुछ हफ्ते या कुछ महीने पहले हम ये इस चर्चा पर आए थे और आदम से जब शुरू किए थे, तो हमें ये ये जानना बहुत ज़रूरी है और ये सीखना भी बहुत ज़रूरी है इस वक्त जब हम पवित्र शास्त्र पढ़ते हैं कि शुरुआत में हमारे पास कितना शक्ति था और एक मनुष्य के गिरने के बाद कितना बदल चुका, हर एक संसार का हर एक चीज़ बदल चुका। लेकिन फिर जब हम इस विषय में बात करते हैं तो तो परमेश्वर हमारा कितना दयालु था। हम गिरे थे तो जैसे पवित्र शास्त्र कहता है, एक मनुष्य अगर सात बार भी गिरता है तो वो उठता ही रहता है।
आमीन।
तो इस इसलिए परमेश्वर जो इतना दयालु परमेश्वर था, वो हमें अपना इकलौता पुत्र दिया।
जी।
तो आज हम अगर देखते हैं इस विषय में और चर्चा करते हैं तो हम ये जानते हैं कि जो पाप में हम बसे थे, और पाप तो आज भी है हर एक इंसान पर, लेकिन उससे निकलने के लिए हमारे पास रास्ता भी है, और वो रास्ता सिर्फ एक है। अगर हम माने और अपने मन में उसे रखें, अपने अंदर रखें और मसीहा को जाने कि वो ही हमारा रास्ता है, तो हमें जो आ, जो दुर्घटना आदम से लेकर आज तक हुई है उस पर नहीं चलना है।
हम ये कह सकते हैं कि जब आदम ने एक चुनाव को किया, शैतान के सुनने के या उसके वचन को जब उसने सुना <clears throat> पादरी साहब, तो हम देखते हैं कि शैतान से पहले परमेश्वर उसका राजा था या परमेश्वर उसका प्रभुता रखता था। परमेश्वर अपने पूरे जो सामर्थ्य है वो दिया आदम को, ताकि परमेश्वर जि-, जिस प्रकार से परमेश्वर अधिकार रखता था उसी तरह से उसने आ-, आदम को अधिकार दिया, ताकि वो अधिकार इस संसार पर रखे या परमेश्वर ने जितनी चीज की योजना बनाई उस पर अधिकार रखे। लेकिन जिस समय, अ, आदम ने शैतान का जो आवाज था उसे सुना और सुनकर उसे पालन किया। सी, एक बात है कि हम आवाज सुन सकते हैं और जब आवाज को सुनते हैं उसे हम पालन करना या नहीं करना ये चुनाव रहता है मनुष्य का। जैसे धर्मशास्त्र कहता है पादरी साहब, अगर हम देखते हैं कि रोम, रोमन्स टेन सेवनटीन में कहते हैं कि, आ, कि विश-, सुनने से विश्वास आता है। उसी प्रकार से जब आदम ने शैतान का जो आवाज को सुना और उसके आवाज को सुनकर उस पर विश्वास किया कि उसके पास सामर्थ नहीं है, लेकिन परमेश्वर ने पूरे तौर से उसे सामर्थ को दिया। और जब उसका आवाज को शैतान सुना तो क्या होता, शैतान का आवाज जब आदम ने सुना तो क्या होता है कि जब उसके सुनकर उसके पालन को किया उसी समय आत्मिक मृत्यु आया, क्योंकि जिसको आदम को सुनना था, जिसका आवाज सुनना था, जिसका पालन करना था, उसे वो छोड़ दिया जिसने उसे रचना किया। तो यहाँ पर क्या होता है कि जिस समय आदम ने वो किया, या आदम का जब जैसे परमेश्वर ने कहा कि तू अवश्य मर जाएगा, तो आत्मिक रूप से आदम का मृत्यु उस समय हुआ जब वो फल को खाया, यानी कि शब्द को सुना। तो क्या होता है कि उस समय आदम, हम ये कह सकते हैं कि आदम का जो राजा था या पर, जो प्रभुता था परमेश्वर के अलावा या परमेश्वर को छोड़कर अब शैतान उसका प्रभुता करने लगा। वो शैतान का आ, आ, नीचे आ गया ताकि वो, वो शैतान का जो उपासना करने लगा, क्योंकि क्या होता है कि उसने शैतान का बात सुना। तो आज क्या होता है कि मनुष्य, हम ये कह सकते हैं, यदि आ, या तो वो परमेश्वर यहोवा परमेश्वर को जिसने सृष्टि की रचना किया, या हम सिंपल ये कह सकते हैं कि यीशु मसीह का सेवा करते हैं, या शैतान का आवाज सुनकर शैतान का सेवा करते हैं। उसी प्रकार से क्योंकि आदम ने वही किया कि क्योंकि जब आदम जब, जब पाप उसका राजा हो गया तो शैतान जो पाप का जो, आ, आ, जो शुरुआत किया वो उस पर प्रभुता करने लगा। और फिर क्या होता है कि उसके बाद में जब मनुष्य उस पाप के चंगुल से या उसके सामर्थ्य से निकलना चाहा तो वो निकलने के लिए रास्ता नहीं जानता था। अगर हम देखते हैं कि लोग कहते हैं कि ओ बहुत से पढ़ाई लिखाई कर लेते हैं, एजुकेटेड हो जाते हैं, लेकिन यहाँ पर एजुकेशन भी फेल हो जाते हैं पादरी साहब, क्योंकि हम ज्ञान प्राप्त कर कर, जो संसारिक ज्ञान है उसे प्राप्त कर कर हम उद्धार नहीं पा सकते हैं, ठीक? क्योंकि मनुष्य शैतान का आवाज सुनकर पाप किया। लेकिन अगर मनुष्य को बचना है तो हम ये कह सकते हैं कि फिर लौटकर हमें उस स्थान पर जाना है जहां पर मनुष्य को परमेश्वर की आवाज को सुनना है और उस पर विश्वास लेकर आना है। हम देखते हैं पादरी साहब, एक जो वैज्ञानिक जिसे साइंटिस्ट कहते हैं, उसने परमेश्वर को इस प्रकार से कहा कि जो, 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 जो मसीहों का जो परमेश्वर है, बोले उस पर कोई प्रेम नहीं है, उसका पास प्रेम नहीं है। लेकिन वो गलत है, क्योंकि परमेश्वर प्रेमी परमेश्वर है और प्रेम के द्वारा मनुष्य को बत-, बनाया, रचना किया और प्रेम के द्वारा मनुष्य को फिर उसने बचाया भी। वो आदम को खुद बचाया। अगर हम देखते हैं, अ, ज-, उस समय में अगर आदम का जो मृ-, मृत्यु हुआ आत्मिक रूप से, शारीरिक रूप से भी मृत्यु हो सकता था, लेकिन परमेश्वर का जो प्रेम था वो उसे बचा लिया ना। तो क्या होता है यहाँ पर, अब जब वो, जब हम इस समय पर आते हैं तो मनुष्य का क्या जरूरत था? मनुष्य की अनंत जीवन की आवश्यकता है। यानी कि जहां पाप के द्वारा उसके मृत्यु हुआ, यानी कि आत्मिक मृत्यु हुआ और, अ, परमेश्वर के जो, अ, प्र-, उपस्थिति से दूर किया गया, और फिर कुछ दिन बाद जो हर एक मनुष्य जन्म लेता है शरीर को भी छोड़ता है, ये शरीर भी मृत्यु हो जाता है। ल-, लेकिन अब, अब मनुष्य का क्या, जब वो मर गया तो उसमें अनंत जीवन की आवश्यकता रहता है। तो पादरी अगर आप देखते हैं उसका जो, अगर आप इफिशियंस के किताब में फोर सेवनटीन से एटीन ले पढ़ेंगे, यहाँ पे एक हम लोग के अच्छा सा दृष्टि दिखलाता है, तो अगर आप पढ़े।
सही है पादरी, इससे पहले कि हम, हम ये भी हमें हर, हर एक इंसान को जैसे हम, हमें ये जानना बहुत ज़रूरी है, अगर परमेश्वर का प्रेम, उसका जो प्रेम है हमारे लिए नहीं होता तो आज भी हम उसी तरह कई तरह की बीमारी और पीढ़ियों और कई तरह की तकलीफ़ों में जकड़े हुए होते, क्योंकि परमेश्वर अगर हमसे प्रेम नहीं करता तो वो हमें बचाने के लिए अपना इकलौता पुत्र क्यों देता।
जी। जी। हम्म, हम्म,
तो अगर हम ये कहें कि अगर कोई कहता है या कोई वैज्ञानिक कितना भी भारी हो, वो वैज्ञानिक अगर है तो उसका जो, जो उसके अंदर जो उतना दिमाग, जितना शक्ति, वो कहाँ से आता है? एक इंसान खुद अपने आप से कुछ नहीं कर सकता जब तक कि परमेश्वर का ताकत उसके अंदर नहीं है, उसका जो, जो ज्ञान है उसके शरीर में नहीं है।
हम्म।
अगर हम भी जैसे अगर अपने आप को देखें, अगर परमेश्वर के ज्ञान पर अगर हम नहीं चलें, उसके विधियों और उसके, उसके जो, जो वचनों पर अगर हम नहीं चलें तो हम किस तरह का ज्ञान पा सकते हैं। तो उसी तरह से हम कह सकते हैं पादरी कि परमेश्वर का प्रेम जो है वो सदा है और सदा हमारे लिए रहेगा।
आमीन।
और हम जैसे आगे पढ़ते हैं इफिसियंस 4:17 में तो <clears throat> कुछ ऐसा, इसलिए मैं कहता हूँ और प्रभु में जताए देता हूँ कि जैसे अन्य जातीय लोग अपने मन की अनर्थ की रीति पर चलते हैं, तुम अब से फिर ऐसे ना चलो, क्योंकि उनकी बुद्धि अंधेरी हो गई है और उस अज्ञानता के कारण जो उनमें है और उनके मन में कठोरता के कारण वे परमेश्वर के जीवित जीवन से अलग किए गए हैं। तो ये सही दिखलाता है पादरी कि अगर हम कहें कि परमेश्वर जानता है कि हम जो अगर हम विश्वास करते हैं तो हमें भी जानना चाहिए कि हम अन्य जातियों की तरह नहीं हैं।
जो, जो हमने ये तो नहीं कह सकते कि वो क्या करते हैं क्या नहीं, मगर हम अपने आप जो हम करते हैं उस पर अगर हम आ, कुछ गहरे से बात करें तो हम ये कह सकते हैं कि जो हम कहते हैं हमने उस पर चला है और हमने उसे आजमाया है। तो हम अगर परमेश्वर में हैं तो हम ज़रूर कह सकते हैं कि हम अन्य जातीय लोगों के रीति पर नहीं चलते, हम उस पर चलते हैं जो परमेश्वर ने हमें दिया है।
हम्म,
क्योंकि अन्य जातियों के बारे में हम कहते हैं तो उनकी बुद्धि और जो उनका दिमाग है, जो उनका विचार है, वो एक विश्वासी की तरह नहीं है। तो परमेश्वर हमें वो ज्ञान और बुद्धि दिया है जो उसका किताब में लिखा है, और जो उसका किताब में लिखा है वो कभी मिट नहीं सकता। तो अगर हम उनके पालन पर चलें और उनकी, उनके जो जीवन का रास्ते, उस जो जीवन का रास्ता जो यीशु ने हमारे लिए चुना है, तो हम यही कह सकते हैं पादरी कि हमें परमेश्वर से अलग और उसके जीवन से अलग कोई नहीं कर सकता।
सही है। अगर आप रोमन चैप्टर फाइव वर्स ट्वेल्व पढ़े पादरी,
इसलिए जैसा एक मनुष्य के द्वारा पाप जगत में आया और पाप के द्वारा मृत्यु आई, और इस रीति से मृत्यु सब मनुष्यों में फैल गई, इसलिए कि सब ने पाप किया।
तो हम ये देख सकते हैं कि पाप, अगर हम यह यहाँ पर कह सकते हैं कि मनुष्य कर्म से पापी नहीं ठहरते पादरी साहब, मनुष्य जन्म से पापी है, क्योंकि धर्मशास्त्र कहता है कि एक मनुष्य ने पाप किया तो उसके द्वारा पाप सभी मनुष्य का जो पाप में फैला गया ना, पाप उसके आया। लेकिन हम ये बाद में देखेंगे, अगले जो स्टडी रहेगा जो हम देखेंगे, बट हम ये भी यहाँ पर कहते हैं कि जब एक मनुष्य के द्वारा पाप आया प्यारे लोग, तो एक मनुष्य के द्वारा क्षमा भी आया, एक मनुष्य के द्वारा उद्धार भी आया। और पाप आया आदम के द्वारा जो पहला आदम था, लेकिन जब उद्धार आया वो दूसरा आदम था जिसका नाम यीशु मसीह था। लेकिन मनुष्य को उसको प्राप्त करना है, जानना है कि यीशु मसीह हमें क्षमा करता है। तो पादरी अगर आप पढ़े फर्स्ट कोरिन्थियंस चैप्टर 15 वर्स 22 यहाँ पर,
जैसे लिखा है पादरी कि अगर हम इसे और गहरीली तरीके से देखें तो मनुष्य अपनी स्थिति से स्वयं को अपने प्रशासन से छुड़ाने के लिए पूरी तरह से लाचार है।
जी हाँ,
तो यही हम कह सकते हैं कि जब पाप के द्वारा, जब पाप आया तो उसको छुड़ाने के लिए हमें कितना शक्ति, शक्ति था या नहीं। तो और, और फिर आदम जो एक आदम ने शैतान की आज्ञा मानने के बाद अपने आप को और अपने अधिकार को शैतानी अधीनता में लाने के बाद उसके पास खुद को उस स्थिति से मृतक करने का कोई अधिकार नहीं था। जहाँ तक माननीय प्रशंसकों का संबंध है, एक व्यक्ति ने मानव जाति के भाग्य पर मोहर लगा दी।
हम्म।
तो ये कहते हैं कि जो जो आदम था वो सिर्फ उसकी शुरुआत में वही था, तो उसी ही के द्वारा जो हमारे जो दुख है, तकलीफ है, हर एक तरह की चीज़ जिसे आज हम कह सकते हैं वो आदम के गिरने के बाद हुआ। लेकिन अगर हम देखें तो और, और जैसे आदम ने में सब, सब मरते हैं, वैसा ही मसीह में सब जिलाए भी जाते हैं।
जी लाए जाते हैं।
तो हम, हम आदम के जो आदम का जो दुर्घटना था, जो जिस तरह से वो, वो उस वाटिके से निकाला गया था और जो भी कुछ वो किया, उसके बाद मृत्यु आई, जब कि उसके जो उसके जो पहले पोते की मृत्यु आई, तो वहाँ से हम देखते हैं कि मृत्यु आई और हर तरह की दुख तकलीफ पीढ़ी से पीढ़ी तक आती रही।
हम्म।
लेकिन अगर हम उसको लेकर चलें तो हम खुद उस, उसी में फंसे रहेंगे, क्योंकि हम उसको छोड़कर आज हमें वो जानना चाहिए कि परमेश्वर का प्रेम हमारे अंदर है, और वो प्रेम क्या है? यीशु मसीह। तो हमें उससे निकलने के लिए परमेश्वर ने रास्ता भी दिया है कि उस, उस लड़ाइयाँ से, उस, उस झंझट से, उस बीमारी से जिसमें हम फंसे हैं, और जो बीमारी है उसे लेकर हम चलते हैं और कहते हैं कि, कि ये परमेश्वर ने किया है। परमेश्वर ने कुछ नहीं किया है। अगर परमेश्वर का ही द्वारा बीमारी आती या मृत्यु आती तो, तो क्या, क्या वाक्य क्या लाभ है कि परमेश्वर यीशु मसीह को हमारे लिए भेजता।
हम यहाँ पर देखते हैं पादरी साहब जैसे कहता है कि मनुष्य, एक मनुष्य के द्वारा पाप आया, तो अगर एक मनुष्य के द्वारा पाप आया उसके बाद में हर एक मनुष्य पापी ठहरा, यानी कि उस पाप से हटाने के लिए किसी को आना पड़ता, पड़ेगा जो पाप नहीं किया। या हम ये कह सकते हैं कि शैतान के बहकावे में आया तो शैतान से बढ़कर कोई आना पड़ा, प-, पड़ेगा जिसके या शक्तिशाली या समर्थ्य, क्योंकि अब मनुष्य का जो सामर्थ्य था वो घट गया था ना, क्योंकि जो अधिकार परमेश्वर ने, जैसे आपने कहा था कि अधिकार परमेश्वर ने मनुष्य को दिया, वही अधिकार मनुष्य ने उठाकर शैतान को दे दिया। तो मनुष्य का पास अब कोई अधिकार ही नहीं रह गया था, क्योंकि शैतान अधिकार लिया और शैतान प्रभुता मनुष्य पर लेकर आया, और शैतान जो था वो स-, संसार को या मनुष्य के, अ, जो च-, क्या कहते हैं, रूल करने लगा, उसको अगुवाई करने लगा जिस प्रकार से शैतान चाहता था। लेकिन उसके बचाने के लिए और कोई बड़ा या शक्तिशाली आना पड़ेगा जो शैतान से, शैतान को हराकर मनुष्य को बचा सके। और परमेश्वर खुद जानता था कि और कोई तो है नहीं, मुझे ही जाना पड़ेगा। नमू-, नमूने के तौर पर अगर हम देखते हैं कि अगर, अगर देश देश का लड़ाई हो तो अगर एक देश एक देश को आकर पकड़ लेता है तो उसको छुटकारा देने के लिए जो और एक देश आएगा तो उसे शक-, महाशक्तिशाली होना चाहिए जो देश उसे अपने बस में किया है, तब इस लोगों को बचा सकता है ना।
अपने बस में बस
या तो अगर हम ऐसा भी देखें पादरी साहब नमूने के तौर पर, अगर समझ लो आ, मेरे बेटे को किसी ने कब्जा कर लिया, किडनैप कर लिया है, और जो व्यक्ति किडनैप किया है शायद मैं उतना शक्ति सामर्थ्य नहीं हूं कि उसे जाकर लड़ाई करूं और उसे बचा सकूं, तो मुझे ऐसा ढूंढना पड़ेगा जो उससे शक्तिशाली है, तब जाकर उसे बचा सकेगा। उसी प्रकार से यहाँ पर क्या होता है कि जब मनुष्य को शैतान के बंधुआई से निकालने के लिए खुद परमेश्वर को आना पड़ा, क्योंकि परमेश्वर शैतान से मनुष्य शक्तिशाली है। और सिर्फ ऐसा ही नहीं कि उसे सिर्फ मनुष्य को क्षमा की जरूरत नहीं था, उद्धार की जरूरत था या पाप से मुक्त की जरूरत था। क्योंकि अगर क्षमा कर देते तो सिर्फ क्षमा ही रहता, लेकिन उसे मुक्त करने के लिए खुद यीशु मसीह आया। आमीन। ताकि मुक्ति जो है वो एक नया सीरी से जन्म देता है, एक नया मनुष्य का जन्म, एक नया जीवन देता है। वो जीवन क्षमा हो जाता, लेकिन जो मनुष्य का जो आत्मिक मृत्यु है पादरी साहब, आत्मिक मृत्यु, वो आत्मा जो मृत्यु में पड़ा था वो पड़ा ही रहता। लेकिन जब उसे नए सीरी से जन्म लेता है या वहां से निकालता है तो क्या होता है कि अब वो आत्मिक मृत्यु में नहीं, लेकिन वो आत्मिक जीवन को प्राप्त करता है।
सही है पादरी, जिसे हमने पहले भी कहा है कि मनुष्य जो मनुष्य है वो अपना लड़ाई खुद नहीं लड़ सका, उसे किसी और की आवश्यकता पड़ी।
हम्म।
और जब यीशु आया तो हम वो हमारे लिए खुशहाली लाया कि अब हमारे बचाव के लिए, हमें हमारे ओर से लड़ने के लिए परमेश्वर ने अपने आप को या अपने पुत्र को हमारे लिए भेजा है।
जी। हम्म। जी।
तो आज हमें ये ये रहस्य जानना है, ये ये जानना है कि आज हम जीवित हैं और हमारे अंदर कोई बीमारी नहीं है, हमारे पास हर एक तरह की शक्ति है, हम एक खुशहाल ज़िंदगी जीते हैं। तो ये सब का रहस्य, ये सब के पीछे क्या है? जो परमेश्वर ने हमें अपना प्रेम दिया, क्योंकि हम खुद अपना लड़ाई आज भी नहीं लड़ सकते। हमें मसीह की ज़रूरत है। हमें हर तरफ हर जगह मसीहा हमारे साथ रहना बहुत ज़रूरी है। तो हम <clears throat> आगे देखें पादरी की हिब्रूज टेन इलेवन में जो लिखा है कि प्रत्येक महा महायाजक प्रतिदिन खड़े होकर सेवा करता था और इज़राइल के पापों के लिए बार बार एक ही प्रकार के बलिदान चढ़ाता था। परमेश्वर की वाचा के लोग अभी भी आत्मिक रूप से मरे हुए हैं और उन्हें पापों के लिए निरंतर क्षमा की आवश्यकता थी जो उस स्थिति का परिणाम थे। तो यहाँ हम देखते हैं पादरी की जैसे और हर एक याजक जो खड़े होकर प्रतिदिन सेवा करता है और एक ही प्रकार के बलिदान जो पापों को कभी भी दूर नहीं कर सकते बार बार चढ़ाता है।
यहाँ पर क्या होता है पादरी साहब, ऐसे जो आपने पढ़ा अभी, ये ऐसा होता है कि क्या होता है कि महायाजक वहां पर थे। अभी अगर मैं पाप किया, मैं महायाजक के पास आता हूँ तो वो मेरा भेंट ले लेता है, लेकिन एक साल बाद फिर मुझे भेंट लेकर आना पड़ता है, क्योंकि मेरे पाप क्षमा हो गया लेकिन मुझे पाप से मुक्ति नहीं मिला। इसीलिए धर्मशास्त्र कहता है कि मुक्ति जरूरत है। मुक्ति जब होता है, हमारा जो पाप है वो क्षमा हो जाता है। और हम देखते हैं कि इसीलिए जब इज़राइल के लोग थे, वो हर एक साल, एक साल हो गया फिर लेकर आना, फिर एक साल हो गया फिर लेकर आना। लेकिन जब यीशु मसीह आया, धर्मशास्त्र कहता है कि उसने एक बार पूरे पाप से लोगों को मुक्त किया और क्षमा किया।
लोगों पर
हम देखते हैं पादरी साहब, जैसे कि जब, जब आदम शैतान की आवाज को सुना, हम ये कह सकते हैं कि उसका जन्म फिर से हुआ, लेकिन उसका जन्म मृत्यु में हुआ। सी, उसका जन्म मृत्यु में हुआ, यानी कि मृत्यु के द्वारा वो दूर हो गया परमेश्वर से। तो अगर मृत्यु में उसका जन्म हुआ तो क्या होता है कि फिर से उसको जन्म लेना पड़ता है, जिसे हम बोर्न अगेन कहते हैं अंग्रेजी में, फिर से जन्म लेना पड़ता है ताकि उसका जो आत्मा है वो मृत्यु आत्मा वो फिर से जन्म ले। लेकिन अब जब वो जन्म लेगा वो धार्मिकता में जन्म लेगा, यीशु मसीह के सामर्थ्य के द्वारा जन्म लेगा। उसका आत्मा जो रहेगा वो पाप से मुक्त हो जाकर जन्म लेता है। तो अगर आप, अगर आप पढ़े पादरी साहब, जोन थ्री सेवन अगर आप पढ़े, जोन थ्री सेवन में पढ़े तो वहां पर ऐसा कुछ लिखा है, जोन थ्री सेवन,
अचंभा ना कर कि मैंने तुझसे कहा कि तुम्हें नए सिरे से जन्म लेना अवश्य है।
अवश्य है। कैसे? नए सिरे से जन्म लेना अवश्य है। जब नए सिरे से जन्म लेता है, इसीलिए जैसे हमने कहा कि मनुष्य को जो अ-, अनंत जीवन का आवश्यकता है तो उसके लिए नए सिरे से जन्म लेना पड़ता है। और कैसे नए सिरे से जन्म लेता है? जब यीशु मसीह को हम अपने मुख से कहते हैं कि यीशु मसीह प्रभु है और हृदय में विश्वास करता है कि परमेश्वर उसे, अ, मृत्यु में से जिलाया है। तो जब नए सिरे से जन्म ले लेता है पादरी, तो क्या होता है उसका? अगर आप जोन चैप्टर वन वर्स ट्वेल्व पढ़े,
परंतु जितनों ने उसे ग्रहण किया,
जितनों ने यीशु मसीह को ग्रहण किया,
उसने उन्हें परमेश्वर के संतान होने का अधिकार भी दिया,
जितनों ने यीशु मसीह को ग्रहण किया पादरी साहब, उन्होंने उतनों को परमेश्वर का संतान होने का अधिकार दिया।
अधिकार दिया।
यानी कि अगर आप यीशु मसीह को नहीं अपनाते हो, आप परमेश्वर को अपने पिता नहीं कह सकते हो। परमेश्वर को परमेश्वर कह सकते हो, लेकिन उसे पिता नहीं कह सकते हो, क्योंकि यीशु मसीह को अपनाया नहीं आप, आपके नए सिरे से जन्म नहीं हुआ, आपका जो आत्मिक मृत्यु, अभी भी आप आत्मिक मृत्यु में है, यानी कि परमेश्वर से दूर है। तो यहाँ पर हम देखते हैं पादरी साहब कि जब हम परमेश्वर को, यीशु मसीह को अपनाते हैं, तो वो हमें अधिकार देता है कि वो, अ, हम परमेश्वर का पुत्र कहलाए। वन जॉन फाइव वन अगर आप पढ़े पादरी साहब,
जिसका यह विश्वास है कि यीशु ही मसीह है, वह परमेश्वर से उत्पन्न हुआ है, और जो कोई उत्पन्न करने वाले से प्रेम रखता है वह उससे भी प्रेम रखता है जो उससे उत्पन्न हुआ है।
हम्म। जो उससे, जो परमेश्वर से उत्पन्न हुआ यीशु मसीह को अपनाने के द्वारा। और वहां पर क्या होता है कि परमेश्वर का जो जीवन है, या परमेश्वर का जो जीवन, वो मनुष्यता का जीवन, मनुष्यता का जो आत्मा है, वो शैतान के चंगुल से, शैतान के कानून से छुड़ाया ले जाता है। रोमन्स एट टू पढ़े आप पादरी, book of Romans chapter eight verse two पादरी।
क्योंकि जीवन की आत्मा की व्यवस्था ने मसीह यीशु में मुझे पाप की और मृत्यु की व्यवस्था से स्वतंत्र कर दिया,
हम्म। स्वतंत्र यानी कि छुटकारा को दे दिया है।
छुटकारा दे
तो क्या होता है कि मनुष्य पाप में गिरा, लेकिन उससे छुटकारा देने के लिए यीशु मसीह आया, और जब हम उसे अपनाते हैं वो नए सिरे से में जन्म लेता है पादरी साहब, और फिर हमें स्वतंत्र कर देता है। यानी कि पाप का कोई बाग मेरे आत्मा में नहीं रहता है, और उसी तरह से हमें जीवन। अंत में अगर आप पढ़े प-, पादरी साहब, यहाँ पर दिखलाता है कि जो परमेश्वर का जो नैचा है वो मनुष्य पर है। वन जॉन टू सिक्स,
वन ये कहता है पादरी कि परमेश्वर का जो स्वभाव मनुष्य को पिता के साथ चलने की क्षमता देता है,
हम्म, स्वभाव,
उसे मसीह उसके साथ चलना या चलता है। और जैसे लिखा भी है, सो <clears throat> कोई यह कहता है कि मैं उनमें बना रहता हूँ, उसे चाहिए कि आप भी वैसा ही चले जैसा वह चलता है।
यानी कि जब हमें नए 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 सीरीज से जन्म ले लेते हैं हम, अब हमारा जो स्वभाव जो रहता है वो परमेश्वर का स्वभाव हो गया। अब हमें जीवन में परमेश्वर की तरह चलना चाहिए। यानी कि हम लौट कर कहाँ जाते हैं पादरी साहब? जेनेसिस, जो उत्पत्ति का किताब है, जब पाप नहीं था वहां पर हम चला जाते हैं, जहां पर परमेश्वर ने मन-, आदम को बनाकर उसे सारे अधिकार को दिया। यानी कि जब हम फिर से अपने सी-, नए सीरीज से जन्म लेते हैं, वो अधिकार प्रभु यीशु मसीह के द्वारा लौटा कर हमें मिलता है। तो हम यहाँ ये कह सकते हैं कि मनुष्य जो है वो आत्मिक मृत्यु में आया, लेकिन उससे बाद में मनुष्य उस आत्मिक मृत्यु से छुटकारा पा सकता है यीशु मसीह के द्वारा, और छुटकारा पाकर प्रभु यीशु मसीह की स्वभाव में अपने जीवन को व्यतीत कर सकता है।
वैसे ही, वैसे ही पादरी जैसे कहा, जैसे हमने भी कहा कि जब हम उसी की तरह चलें जैसा यीशु मसीह हमें चाहता है और जो उसका स्वभाव या उसका जो रहस्य हमारे लिए है वो, वो कितना सुंदर है कि हम अगर यीशु कहें कि हम उस रास्ते से चलें जिस पर हमें चलना है, तो अगर हम जानकर किसी गड्ढे में गिरेंगे तो दुख हमें होगा, और अगर हम जानते हैं कि वहाँ से बगल हमें जाना है तो हम जाएँगे।
जी। हम्म। जी।
उसी तरह से, आ, पादरी की आज हमें एक विश्वासी को ये भी जानना है कि हमें गिरने से बचाने के लिए परमेश्वर ने अपने इकलौते पुत्र को दिया, जो हमें हर एक अंधकार से निकाल कर अपने उजाले में चलाए और हमेशा उसी आनंद की जीवन दे जैसा वो खुद ही है।
आमीन। तो हम जैसे यहाँ पर अंत करते हैं पादरी साहब, सिर्फ मैं ये बातों को उत्तेजित की और तरह से आप सभी को बतलाना चाहते हैं पादरी साहब लोगों को कि जब यीशु मसीह इस संसार में थे, जैसे मैंने कहा कि आ, जैसे हम कहते हैं कि जब हम नए सिरे से जन्म लेते हैं तो हमें यीशु मसीह का जो स्वभाव है उस तरह से चलना है। तो यीशु मसीह को जब भी स-, जो परीक्षा आया, शैतान परीक्षा लेकर यीशु मसीह के पास भी आया और वो कहने लगा कि, अ, जो वो भूखा था उसने कहा कि तू रोटी बना दे इस पत्थर को, या वो ऊंचे स्थान पर लेकर गया और यहाँ पर कहता है कि अगर आप अपने आप को गिरा दोगे तो स्वर्गदूत बचाएगा, या मुझ-, मुझे गिर कर उपासना करो तो मैं संसार को दे दूंगा। तो यहाँ पर क्या होता है कि जब भी यीशु मसीह के सामने परीक्षा को आया, प्रभु यीशु मसीह अपने तरह से नहीं लेकिन वो परमेश्वर की तरह बातें किया और कहा कि मनुष्य को, अ, रोटी से नहीं लेकिन परमेश्वर के हर एक वचन के द्वारा जीना।
वचन।
उसी प्रकार से हम ये कह सकते हैं कि हमारा जो जीवन है पादरी साहब, वो हम जैसे सोचते हैं वैसे नहीं जीना चाहिए, हमें परमेश्वर की वचन के द्वारा जीना है। और जब हम, because ये होता है कि ये नए स्वभाव है हमारा, ये नए सिरे से जन्म लेने का स्वभाव उसी तरह का जीवन रहता है जो परमेश्वर कहता है। अगर परमेश्वर कह, कह, कहता है कि इस पेड़ से मत खाइए तो मत खाइए, चाहे वो कि-, कितना सुंदर लगता है खाने में, भाव, भावी है, खाने में स्वाद लगेगा लोग कहता है, लेकिन अगर परमेश्वर कहता है कि उसके मत खाइए तो मत खाइए, तो वो परमेश्वर का स्वभाव रहता है। तो क्यों ना हम प्रार्थना करें पादरी, और यहाँ पर हम समाप्त करेंगे आज का जो विषय है।
धन्यवाद करते हैं स्वर्गीय पिता आपके प्रेम के लिए, आपके अनुग्रह के लिए, क्योंकि आपने जब मनुष्य को देखा कि मनुष्य अपने आप को बचा नहीं सकता है और वो आत्मिक मृत्यु में है, तो आपने खुद अपने आप को दिया अपने पुत्र के द्वारा, यानी यीशु मसीह के द्वारा, जो आया प्रेम को दिखलाया और उसके द्वारा हमें नए जन्म को दिया या नए आत्मा को दिया, जो आत्मा ना, जिस आत्मा में ना कोई दाग ना जुर्रा है परमेश्वर, ताकि हमारा जो मेल मिलाप है वो फिर हो सके। इसीलिए हम देखते हैं कि जो हमारा मनुष्य का जो अ, अ, अनंत जीवन बहुत आवश्यकता है, ताकि हम वापस जो हमारा जो रिश्ता था टूट गया वो रिश्ता जुड़ सके। धन्यवाद देते हैं आपको, क्योंकि आप ही के द्वारा जब रिश्ता जुड़ता है परमेश्वर, आपका जो स्वभाव है वो मनुष्य के ऊपर आता है और वो है चंगाई, बढ़ंती, आ, हर एक समय में अपने जीवन में जो बढ़ंती को करता है, फल योग होता है प्रभु। धन्यवाद देते हैं आपको यीशु के पवित्र नाम से, आमीन।
आमीन।
एक बार फिर आपको हम धन्यवाद देते हैं हमारे साथ जुड़ने के लिए। लेकिन सबसे अच्छा उपहार और आशीष जो परमेश्वर देता है वो है अनंत जीवन। वो अनंत जीवन और पाप क्षमा यीशु पर विश्वास करने से ही आता है। तो अगर आप यीशु पर विश्वास करना चाहते हो पूरे हृदय और दिल से, उसको अपना आत्मा देना चाहते हो और आज से उसके पीछे होना चाहते हो, बपतिस्मा लेना चाहते हो, कलीसिया जो, अ, को ज्वाइन करना चाहते हो या उसमें शामिल होना चाहते हो, वो शुरू होता है आज और अभी जब आप इस प्रार्थना को हमारे साथ करोगे। तो हमारे साथ प्रार्थना कीजिए, मन से विश्वास कीजिए और कहिए, दयावान पिता, मैं विश्वास करता हूं तेरे पुत्र यीशु पर। यीशु, तू मेरा प्रभु है, तू मुझे आज मेरे पापों से मुझे क्षमा दिला, मेरे दिल में आ, अपने आत्मा से भर। मैं विश्वास करता हूं कि तू स्वर्ग से आया, मेरे पाप के लिए मरा और तीसरे दिन जी उठा, फिर से आने वाला है। मुझे मदद कर, आत्मा से भर, विश्वास में चला, यीशु के नाम से, आमीन। अगर आपने वो प्रार्थना किया है, मेरा पूरा विश्वास है आप अगर दिल से किया है, आपके सारे पाप क्षमा हुए, आप एक नए जीवन, नए सृष्टि बने हो। तो मैं चाहता हूं अगर आप हमें संपर्क करोगे, हम लोग आपको मदद करना चाहते हैं ये विश्वास के कदम में या विश्वास के जीवन में चलने के लिए। और आपको हम उत्तेजित करते हैं, कलीसिया ढूंढिए, बाइबल को पा-, पाइए, बाइबल पढ़िए और अपने विश्वास में मजबूत बनिए और अपना जीवन यीशु के लिए जिए। धन्यवाद एक बार फिर आप हमारे साथ होने के लिए। परमेश्वर आपको बहुतायत से आशीष दे और ये हमेशा याद रखना कि यीशु मसीह ही प्रभु है।
Learn more from God's Word and send us your prayer request by visiting our website www.jclm.org.
Org, or you can like our Facebook page, Jesus Christ is Lord Ministries, to keep up with the Now Word of the Lord for the season. Follow us on Instagram, JCLM Fiji. Better still, subscribe to our YouTube channel, JCLM Fiji, to receive the latest teaching of God from the ministry.